हरियाणा पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने जनता से किए वायदे पूरे किए हैं। जजपा पूरे उत्साह के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी। पंचकुला में कहा, जजपा प्रदेश आईटी कोऑर्डिनेटर अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ सरदार हन्नी सिंह ने। जननायक जनता पार्टी के प्रदेश आईटी कोऑर्डिनेटर अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ एवं जिला प्रचार सचिव सरदार हन्नी सिंह ने सोमवार को बताया कि हरियाणा के पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने हरियाणा प्रदेश से किए गए सभी वायदे पूरे किए हैं और जजपा पार्टी आने वाले लोकसभा चुनावों में पूरे जोश और उत्साह के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी। उन्होंने कहा कि पार्टी सुप्रीमो डॉक्टर अजय सिंह चौटाला व पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने हमेशा ताऊ देवीलाल के पदचिन्हों पर चलते हुए प्रदेश हित में संघर्ष किया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश का प्रत्येक कार्यकर्ता कंधे से कंधा मिलाकर उनके साथ खड़ा है। जजपा जिला प्रचार सचिव सरदार हन्नी सिंह ने बताया कि गठबंधन सरकार में रहते हुए पूर्व डिप्टी सीएम ने प्रदेश व जनहित में अनेक कार्य किए हैं और यही कारण है कि जनता का समर्थन और सहयोग उनके लिए बेहद ऊर्जावान रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने सत्ता में आने से पूर्व जो वायदे जनता से किए थे, उन्हें एक एक कर अमली जामा पहनाया है, जिससे जनता पार्टी के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ा है। उन्होंने कहा कि पार्टी अब दोगुने उत्साह और जोश के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी और एक तरफा माहौल प्रदेश में बनाएगी।
जो दुष्यंत जी ने जो कार्य किए हैं, वो आज तक किसी ने करे नहीं है। मतलब आप ये सोच के चलो कि उन्होंने इतने बढ़िया कार्य किए हैं, सरकार में रहते हुए भी उन्होंने युवाओं के लिए बहुत कुछ किया है। पचहत्तर परसेंट रोज़गार को लेकर लो, महिलाओं को लेकर ले लो, चाहे लाइब्रेरियों को लेकर ले लो, शिक्षित युवाओं के लिए उन्होंने सब कुछ किया है। और सबसे बड़ी बात देखा जाए, आज अगर जो प्रदेश का युवा है, सबसे ज़्यादा दुष्यंत जी को मानता है। पीछे किसान आंदोलन में दुष्यंत जी को बदनाम करने की बहुत कोशिश की, पर वो बदनाम नहीं हुए, क्योंकि अगर कि, किसान के सच्चे हितैषी हैं तो सिर्फ दुष्यंत चौटाला है। वो हमेशा किसान का अच्छा सोचते हैं। उनकी शुरू से ये रही है कि किसानों के हक में खड़ने के लिए उन्होंने हमेशा किसान का चाहे पैसा हो चाहे कोई खरीद हो, वो सबसे पहले किसान के साथ खड़ते हैं, खड़ने से दुष्यंत चौटाला। आज आज मान लो प्रदेश का हर कार्यकर्ता दुष्यंत जी के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला की रीढ़ की हड्डी बन के खड़ा जेजेपी का हर कार्यकर्ता स्तंभ है। क्यों? दुष्यंत जी की आज वो हमारे यूथ आइकन है। सबसे बड़ी बात क्या है, दुष्यंत जी ने हमेशा अपने कार्यकर्ताओं को सबसे पहले इम्पोर्टेंस दी है। आज भी कभी उनके निवास स्थान पर चंडीगढ़ कभी चले जाओ, उनको मिलने के लिए, कार्य कराने के लिए, उन्होंने कभी किसी को वापस नहीं भेजा। बाकायदा अगर कोई कार्यकर्ता बाहर रह भी जाए, वो अपने पीए को भेज के अंदर बुलाते हैं, तो इतनी दूर से रखा है उसको बुलाओ अंदर।